सब्स्क्राइब कीजिए हमारे चैनल सिंधी रसोई को और प्रेस कीजिए स्बैल आइकन को ताकि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले हलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू मैं चैनल फ्रेंड्स आज मैं आप सबको बताऊंगी कि आप बीट रूट यानी की चुकुंदर का हलवा कैसे बना सकते हैं दोस्तों अगर आप नाम सुनकी वीडियो बन करने जा रहे हैं तो फ्लीज रुख जाएं मैं आपको बता देती हूँ कि बीट रूट का हलवा भी गाजर के हलवे के जितना ही टेस्टी बनता है आप सभी की तरह मुझे भी बीट रूट नहीं पसंद थे लेकिन जब मैंने इसका हलवा खाया तो मेरी थेंक्टिंग पूरे तरीके से चेंज हो गई इसका हलवा भी टेस्टी था तो मैंने इसकी रेसिपी ट्राय की मैंने सोचा आपके साथ भी इसकी रेसिपी शेर करनी चाहिए beetroot हम सभी जानते हैं भूधी हिल्दी होते हैं लेकिन फिर भी हम इसे खाने से कतर आते हैं क्योंकि हम इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता beetroot बीटा कैरिटन का बहुती अच्छा सोर्स है और बीटा कैरिटन हमारे आँकों के ले काफी अच्छा होता है साथी साथ बीट रूट खाने से आपका ब्लड प्रेशर भी डेगुलेट रहता है और इसे खाने से हमारे चीक स्पेक अलगी ग्लोव आता है चले देख लेते हैं बीट रूट का हलबा बनाने क्लिमें किन किन चीजों क्या हो शकता है यहां पे मैंने लिए हैं 300 ग्राम बीट रूट यानि कि चुकुंदर यह 3 बीट रूट है साथी हमें चाहिए 3 बड़े चम्मच चीनी के 100 ग्राम खोवा 2 चम्मच देसी गी कुछ बादाम और पिस्ते यहाँ पे मैंने दस से बादाम लिये हैं और दस से बादा पिस्ते इसे मैं बारी काट के यूज़ करूँगी एक ग्लास दूर एक छोटा चम्मच छोटी इलाइची का पाउडर दोस्तों छोटी इलाइची का पाउडर बनाने के लिए आप 6 से जाथ इलाइची को खोले और उसके दाने निकालके अद्रक पूटने वाले में डालकर इसे कूट कर पाउडर तयार करें आप चाहें तो mixer grinder में भी से पीश सकते हैं लेकिन mixer grinder में इतनी कम quantity में लाइट ची अच्छे से powder नहीं होगी तो मैं आपको suggest करूँगी कि आप इसे अध्रक कूटने वाले में ही कूट कर powder तयार करें चलिए हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हमें बीटूट को grate करना है तो हम उसे grate कर लेंगे बीटूट को grate करने के लिए मैंने आप बड़े वाले grater का यूज़ किया है आप भी बड़े grater से ही से grate करें तो आपका हलवा काफी अच्छा बनेगा मेरी आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कि आप एक बार ये हलवा जरूर ट्राय करें ये बहुत ही टेस्टी लगेगा अगर आपको गाज़र का हलवा पसंद आता है तो आपको बीटूट का हलवा भी बहुत अच्छा लगेगा ये देखिए इसी तरीके से मैंने हाँ पे तीनों वीटूट को ग्रेट कर लिया है इसमें हमारा कोई भी वेस्टेज भी नहीं निकला बस ये बिल्कुल मामुली से बीटूट ही हमारे बचे हैं जैसा कि मैंने बताया आप इसे बड़े ग्रेटर से ही ग्रेट करें तो आपका हलवा जादा टेस्टी बनेंगा चलिए अब हम हलवा बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं कड़ाई में मैं एक ग्लास दूट डालूँगी दूट को हमें उबलने देना है ये देखिए दूट बॉइल होना शुरू हो गया है जैसे ही आपका दूट बॉइल होने लगे आप इसमें कड़ू कस्कियेवे बीटरूट डालें बीटरूट खाने से हमारा खून भी बढ़ता है ये एनेमिक परसन के लिए भी काफी अच्छे होते हैं अब मैं ऐसे बिलकुल अच्छे से चला लूँगी ताकि दूट के साथ बीटरूट बिलकुल अच्छे से मिक्स हो जाए मुझे दूट थोड़ा कम लग रहा है मैं थोड़ा दूट इसमें और डालूँगी मैंने आधा ग्लास दूट इसमें और डाल दिया अब मैं ऐसे हाई फ्लेम पे तब तक पकाऊंगी जब तक जो हमने इसमें दूट डाला है वो पूरे तरीके से एब्सॉर्ब ना हो जाए बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे ताकि ये बरतन के तले में ना लगे और इविनली कुपो दो से तीन मिनट हो गए वापस से मैंने इसे एक बार चला लिया जब तक बीच रूट में जो हमने दूट डाला है वो एब्सॉर्ब होता है तब तक हम खोई को भी ग्रेट कर लेंगे ये देखे दोस्तों मैंने खोई को भी ग्रेट कर लिया है और इसे मैं अलग रग दूँगी आप देख सकते हैं अभी इसमें काफी दूट बाकी है इसे मैं फिर से चला ले रही हूँ और इसे हम तक तक पकाएंगे जब तक इसका पूरा मॉइस्चर एब्सॉर्ब ना हो जाए आप देख सकते हैं बीच रूट का मॉइस्चर अब एब्सॉर्ब हो गया है इस समय मैं इसमें दो चमस देशी घी के डालूँगी अगर आप पिगला हुआ घी यूज़ कर रहे हैं तो आप चार चमस डाले मेरा घी सुखा हुआ है इसलिए मैंने यहां फे दो चमस ही डाला है और यह छोटे चमस थे घी भी अब मेल्ट हो गया अब मैं इसे अच्छे से चला लूँगी ताकि इसमें जो भी मॉइस्चर है वो भी एब्सॉर्ब हो जाए और घी अच्छे से हमारे हलवे में मिक्स हो जाए अब मैंने अपनी फ्लेम को मीडियम हाई कर रखा है मैंने इसे तीन से चार्वनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पे पकाया अब इसमें से पूरा मॉइस्चर एब्सॉर्ब हो गया इस समय मैं इसमें तीन बड़े चमस चीनी के डाल रही हूँ और मैंने अपनी फ्लेम को लो कर दिया है और लो फ्लेम पे चीनी को बिलकुल अच्छे से पिघलने तक हमें इसे पकाना है ये देखिया आप देख सकते हैं चीनी पिघल गई है और इसमें एक सिरपसी फॉर्म हो गई है इस समय मैंने इसमें एक छोटा चमच छोटी लाइची का पाउडर डाला है लाइची पाउडर को भी मैंने हलवे में अच्छे से मिक्स किया है ये देखिया आप दिख रहा होगा इसमें शुगर सिरपसी फॉर्म है अब हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक इसमें जो चीनी का मॉइस्चर है वो भी अब्सॉर्व ना हो जाए आप देख सकते हैं हलवे का कलर कितना ब्राइट है चीनी का मॉइस्चर भी अब तक क्रीबन एब्सॉर्व हो गया है जो हमारे चीनी में से पानी निकला था वो अब सूप गया है इस तमय मैंने इसमें खोहा डाला है और फ्लेम को मैंने लो रखा है लो फ्लेम पे मैं ऐसे अच्छे से मिक्स करूँगी और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक खोहा बिल्कुल अच्छे से मेल्ट ना हो जाए और वो हलवे के साथ बिल्कुल अच्छे से मिक्स ना हो जाए खुआ भी अब हलवे में बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गया है और वो पिघल भी गया अब मैं इसमें ड्राइफ रूट्स डाल रही हूँ थोड़े से ड्राइफ रूट्स मैंने बचा लिए वो मैं गार्निशिंग के लिए यूज़ करूंगी ड्राइफ रूट्स को भी अमच्छे से मिला लेंगी अब फाइनली मैं इसे लास्ट एक मिनट के लिए कुप करूंगी एक मिनट हो गया है मैंने इसे कंटिनवस्टी चलाते हुए पकाया अब मैंने फ्लेम को आफ किया चलिए मैं आपको से सर्व करके दिखाती हूँ ये देखे दोस्तों तयार हलवे को मैंने सर्विंग बोल में निकाला है और उसे बचे वे ड्राइफ रूट से गार्निश किया है इसी तरीके से दोस्तों आप भी वीट रूट का हलवा बनाएं और आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्चन में लिखके जरूर बताएं अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें आगे और भी अच्छी अची रेसिपीज देखने के लिए स्टे कनेक्टेड विथ उस तिल देन गुडबाई और थैंक्स वाचिंग में लिखके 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 ल